नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे H N Acharya jagendra Mishra में। पैसे गिनते गिनते थक जाओगे। 30 मई को कालसर्प योग, छह राशियाँ होंगी करोड़पति। दोस्तों, जन्म कुंडली को हमारे जीवन का आईना कहा जाता है। ऐसा कहते कि हमारे भविष्य या भूतकाल में जो कुछ भी हुआ या होने वाला होता है, उसका पता जन्म कुंडली से लगाया जा सकता है। जन्म कुंडली के द्वारा भविष्य की संभावनाओं के बारे में तो पता लगाया जा ही सकता है। साथ ही साथ कुंडली में ग्रहों की स्थिति के अनुसार ग्रह दोष के बारे में भी पता चलता है। इन्हीं दोषों में से एक है कालसर्प दोष या कहें कालसर्प योग। जी हाँ दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 30 मई को कालसर्प योग बनने जा रहा है। दोस्तों बता दें कि 30 मई को कई सारे अद्भुत शुभ संयोग बनने से और साथ ही इस कालसर्प योग के बनने से कुछ विशेष राशियों को बड़ा लाभ होने जा रहा है। कुछ राशियों के ऊपर भगवान महादेव की असीम कृपा दृष्टि रहेगी, क्योंकि दोस्तों 30 मई को सोमवार का दिन है और इसी दिन कालसर्प योग बनने जा रहा है और सोमवार के दिन भी महादेव का दिन होता है। साथ ही साथ दोस्तों इस दिन सोमवती अमावस्या है और शनि जयंती भी है। साथ ही इस दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। साथ ही साथ दोस्तों बता दें कि 30 मई को कालसर्प योग के बनने से कुछ विशेष राशियों का भाग्य सातवें आसमान पर रहने वाला है। इस योग के कारण कुछ ऐसी राशियाँ हैं जिन लोगों के जीवन में अब बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। दोस्तों इनकी किस्मत अब चमकने वाली है और इनके लिए अब धन प्राप्ति के विशेष योग बन रहे हैं। दोस्तों इन राशि वाले लोगों के ऊपर भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा दृष्टि अब रहने वाली है और भगवान भोलेनाथ की कृपा दृष्टि से अब ये लोग अपने जीवन में दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करने वाले हैं। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको इन्हीं राशियों के बारे में बताने वाले हैं। तो दोस्तों आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस महासंयोग के बनने से, इस कालसर्प योग के बनने से इन राशि वाले लोगों को लाभ की स्थितियां प्राप्त होगी और साथ ही धन लाभ के योग बनेंगे और कई सारे महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेंगे। इस कालसर्प योग के बनने से ये ऐसी राशियां हैं जो इनकी लॉटरी लगने वाली है, विशेष रूप से धन से मालामाल बनने वाली हैं। दोस्तों इस लिस्ट में सबसे पहला जो नाम आता है वो है यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि के आपको बता दें कि 30 मई को कालसर्प योग के बनने से अब आपका भाग्य उदय होगा, भाग्य सातवें आसमान पर रहेगा। आपके द्वारा बनाए गए कोई भी योजनाएँ हो कारगर साबित होगी, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, साथ ही प्रतिष्ठा बढ़ेगी, कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा।
आप इसमें दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे, महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेगा। जो भी कार्य आपके अधूरे थे उनमें आपको विशेष रूप से सफलता प्राप्त होगी। साथ ही साथ दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे, महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेगा। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी। साथ ही महत्वपूर्ण आप लाभ देखने को मिलेंगे। व्यापार में वृद्धि होगी, नौकरी में आपको पदोन्नति प्राप्त होगी, साथ ही महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। साथ ही बिजनेस व्यापार में कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल होगी, अनेकों प्रकार के धन लाभ के योग बन रहे हैं। साथ ही धन संपत्ति में इजाफा होगा, व्यापार में वृद्धि होगी, महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेंगे। साथ ही धन संपत्ति के अलावा आप इसमें अपने कार्यों पर फोकस बनाए रखेंगे। नई चीज़ों की खरीदारी करेंगे, गाड़ी वाहन की खरीदारी कर सकते हैं और इसमें नई वस्तुएँ आपके जीवन में कुछ महत्वपूर्ण योगदान ला सकती है। साथ ही साथ आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी, महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेंगे और अच्छे कार्यों में आ रही परेशानियाँ यानी कि अब आपको दूर होंगी और बेहतरीन कार्य पूरे होंगे। अब अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दे वो है यानी दूसरी, वो मीन राशि। मीन राशि के आपको बता, बता दे कि 30 मई को काल सर्प योग के बनने से अब आपकी किस्मत चमकने वाली है। भाग्योदय होगा, भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा दृष्टि बनी रहेगी। भगवान भोलेनाथ की कृपा दृष्टि से अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी। साथ ही कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। भगवान भोलेनाथ की कृपा से 30 मई को इस काल सर्प योग के बनने से विशेष लाभ देखने को मिलेगा। साथ ही साथ दोस्तों अनेकों प्रकार के धन लाभ देखने को मिलेंगे। जो भी कार्य आपके अटके हुए हैं वो कार्य आसानी से पूरे हो जाएंगे। साथ ही अधूरे कार्यों को पूरा करने का प्रयास करेंगे, महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त हो सकती हैं। बता दें कि अगली यानी जो तीसरी जो राशि आती है दोस्तों वो है मेष राशि। मेष राशि के को अब आपकी किस्मत चमकने वाली है। अनेकों प्रकार के धन लाभ के योग बन रहे हैं, कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। आपके द्वारा लिए गए निर्णय और फैसले काफ़ी सराहनीय रहेंगे। जो भी कार्य आपके अटके हुए हैं वो जरूर आपके पूरे हो जाएंगे, महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त करेंगे। साथ ही दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की होगी। बता दें कि जो भी कार्य आपके अटके हुए हैं उनमें सफलता प्राप्त होगी और महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेगा। समाज में मान सम्मान प्राप्त होगा, सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि देखने को मिलेगी और साथ ही साथ इस समय दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। वैवाहिक जीवन काफ़ी उत्तम रहेगा। वैवाहिक जीवन में खुशनुमा जीवन जीने का मौका मिलेगा। साथ ही साथ आपके द्वारा लिए गए निर्णय काफ़ी सराहनीय होंगे और इसमें प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी। लव लाइफ बहुत अच्छी रहने वाली है। लव पार्टनर को आप कोई गिफ्ट और उपहार दे देंगे। साथ ही इसमें आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं काफ़ी कारगर साबित होगी और आप हर कार्य में आपको वृद्धि देखने को मिलेगी। बता दें कि आप कई महत्वपूर्ण योजनाओं के लाभ के साथ साथ दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। अब अगली यानी जो चौथी जो राशि आती है दोस्तों बता दें वो है यहाँ पर मिथुन राशि।
मिथुन राशि के आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकने वाली है। साथ ही भगवान भोलेनाथ की कृपा से अब आपके घर में कोई शुभ मंगल कार्य, धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन होगा। शादी विवाह का आयोजन होता नजर आएगा। साथ ही साथ धर्म कर्म के नाम पर आप खर्च करते नजर आएंगे। दोस्तों 30 मई को जहां एक और काल सर्प दोष है तो वहीं सोमवती अमावस्या का महाशुभ संयोग भी बन रहा है। कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बनने से इस बार यानी कि लाभ देखने को मिलेगा आपको इस कालसर्प योग में। बता दें कि भगवान भोलेनाथ की कृपा से अब आप शिक्षा के क्षेत्र में सुधार देखने को मिलेगा। विद्यार्थियों के लिए बहुत ही अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। विद्यार्थी वर्ग इसमें उच्च शिक्षा की श्रेणी के लिए बड़े संस्था में दाखिला ले सकते हैं। साथ ही साथ रिजल्ट आने से मन में खुशियां छाई रहेंगी। अब अगली यानी जो पांचवी जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के आपको बता दें कि 30 मई को काल सर्प योग के बनने से अनेक प्रकार के धन लाभ होंगे। अब धन से मालामाल हो सकते हैं। साथ ही साथ आपके ऊपर भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा दृष्टि रहेगी। बैंक से आपके लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं। लिखा पढ़ी के मामले में आप आगे रहेंगे। साथ ही धन संपत्ति और इस तरह में वृद्धि होगी। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं काफ़ी कारगर साबित होगी और महत्वपूर्ण निर्णय और डिसीजन ले सकते हैं। आप इसमें जो भी कार्य करेंगे सफलता अवश्य प्राप्त होगी। बता दें कि आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। विदेश की यात्राएं कर सकते हैं। विदेशी कंपनी से विशेष लाभ होगा। विदेश में अगर कोई कार्य छूटा था तो वो पूरा करने का प्रयास करेंगे। बड़ी कंपनियों के साथ आप जुड़ सकते हैं। घर परिवार में सुख शांति बनी रहेगी। बड़े भाई बहनों का सहयोग तो वहीं पिताजी के स्वास्थ्य में सुधार देखने को मिलेगा। अब अगले यानी जो छठवीं जो राशि आती है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के आपको बता दें कि 30 मई को काल सर्प योग के बनने से भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा दृष्टि बनी रहेगी। जो कार्य आप अपने हाथ में लेंगे अवश्य उसे पूरा करेंगे। साथ ही भगवान भोलेनाथ की कृपा से दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की होगी और कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। आप इसमें विस्तार अपने बिजनेस व्यापार का विस्तार करेंगे और नौकरी में पदोन्नत के साथ साथ बड़ी कंपनी से ऑफर आएंगे। सरकारी क्षेत्रों में आपको लाभ होगा। भगवान भोलेनाथ की कृपा से अब आपकी किस्मत यानी कि बहुत तेजी से चमकेगी। साथ ही साथ इन छह राशियों की किस्मत संवारने वाली है। भगवान भोलेनाथ की कृपा इन छह राशियों पर रहेगी और अनेक जगहों से इनको धन का लाभ होगा। साथ ही साथ इसमें अपने घर परिवार के साथ साथ राजनीतिक क्षेत्र में जुड़ाव लगाव रखेंगे। समाज में इन्हें मान सम्मान की प्राप्ति होगी। दूर दराज की यात्राएं कर सकते हैं। हालांकि यात्रा करते समय अपनी कीमती चीज़ की देखरेख जरूर करें। भगवान भोलेनाथ की कृपा से अब इनके जीवन में हर पल इन्हें अच्छा महसूस होगा। साथ ही ये हर प्रकार के सुख सुविधा प्राप्त करेंगे। गाड़ी वाहन की खरीदारी करेंगे, जमीन प्रॉपर्टी खरीदारी करेंगे और सुख साधनों में वृद्धि करेंगे। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। भगवान भोलेनाथ की कृपा से इन छह राशियों के अब दिन बहुत अच्छे रहने वाले हैं। इनके भाग्य में इजाफा होगा, साथ ही साथ किस्मत संवर जाएगी। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा हर हर महादेव। साथ ही साथ दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। हर हर महादेव।